हमारे साथ है डबवाली से इनेलो विधायक आदित्य चौटाला। आदित्य जी, जीत के बाद में आप गांव-गांव जा रहे हैं, अभी धन्यवादी दौरा भी कर रहे हैं, क्या प्राथमिकताएं हैं आपकी?
देखिए, सबसे पहले तो डबवाली के प्रत्येक नागरिक का, चाहे वो शहर का है, गांव का है, मैं सबका तहे दिल से आभार धन्यवाद करने के लिए स्वयं गांव-गांव जा रहा हूं, क्योंकि आगे दिवाली आ रही है। दिवाली से पहले पहले मैं हर गांव में चाहता हूं कि हर गांव का धन्यवाद करूं और दिवाली के बाद हर रोज़ एक दिन एक गांव में हर घर हाज़िरी लगाऊंगा दोबारा, जैसे मैंने पहले हर घर हाज़िरी का अभियान चलाया था, तो हर एक का धन्यवाद, क्योंकि चुनाव के अंदर सब लोगों ने मदद की। हर मतदाता का भी बहुत तहे दिल से आभार और धन्यवाद करना मैं ये मानता हूँ मेरा फ़र्ज़ है।
चुनाव से पहले जैसे आपने कहा कि इस इलाके में पानी की सबसे बड़ी समस्या जो नाली का पानी है वो लेके आना आपकी प्राथमिकता में था। इसके अलावा डबवाली को जिला बनाने की भी प्राथमिकता है। कई ऐसे जो लोगों से जुड़े हुए हैं, जनता से जुड़े हुए मुद्दे हैं, उनको किस तरीके से देखते हैं? अब तो आप विधायक बन भी गए हैं।
देखिए, मैं ये मानता हूँ पिछले दस सालों से निरंतर इस इलाके के अंदर डेवलपमेंट पे ध्यान दिया, काम किए और लोग ये मानते हैं कि जितने काम आदित्य ने किए इतने काम आज तक नहीं हुए। बहुत चीज़ें हैं जो अभी भी करना बाकी है। निश्चित तौर पे हमारा इलाका खेती का इलाका है, किसानी का इलाका है, तो सिंचाई व्यवस्था संपूर्ण रूप से ठीक हो और सिंचाई के साधन बढ़े, उसमें ओटू नाली का पानी है, ज़मीनी पानी कई जगह ख़राब है, तो मेरा ये पहला प्राथमिकता रहेगी कि मैं इस क्षेत्र में पानी उपलब्ध कराऊं ताकि किसानों की खेती तरीके से हो सके। जिन लोगों के पास खेती नहीं है, जो ज़मीन नहीं है, वो लोग भी दिहाड़ी दप्पा मजदूरी करते हैं, उनके बच्चे भी पढ़ते हैं। तो मेरी ये भी है कि हर हाथ को काम मिले, हमारे इस क्षेत्र में इंडस्ट्री आए, ताकि जो हमारे पढ़े लिखे नौजवान युवक हैं, अगर सरकारी नौकरी नहीं तो कम से कम वो यहाँ पे उद्योग स्थापित हो, उन उद्योगों में जाके वो नौकरी करें ताकि उनके परिवार का पालन पोषण भी हो। तो बहुत सी चीज़ें हैं। शिक्षा का हमने अच्छा काम पहले भी किया था, इसमें और सुधार करने की ज़रूरत है। स्वास्थ्य में है, मंडीकरण भी काफ़ी मंडियाँ बनाई, लगभग चौबीस गाँवों के सब सेंटर्स बनाए हैं, सड़कों का काफ़ी काम किया है। निश्चित तौर पे हर रोज़ एक नई चुनौती या नए काम ले कह लो ये करने हैं और इस इन तमाम चीज़ों को प्राथमिकता देंगे। मैंने आगे भी डबवाली में प्राथमिकता से काम की है, निरंतर अगले आने वाले समय में भी और अच्छे काम करेंगे।
डबवाली की बात करें तो डबवाली में त्रिकोणीय मुकाबला हुआ, टफ फाइट हुई।
क्या उम्मीद थी इतनी टफ फाइट होने की?
देखिए, चुनाव के अंदर हर एक को अधिकार है चुनाव लड़ने का। बहुत लोगों ने चुनाव लड़ा, बहुत सी पार्टियों ने लड़ा, लेकिन मतदाता जो है उसके पास है कि किसको नुमाइंदा अपना प्रत्याशी माने, किसको जीत हो, किसको वोट करें। तो मतदाताओं ने ये अपना रोल किया और सभी लोगों ने भी अपना अच्छा रोल अदा किया है। चुनाव लड़े हैं सबको। मेरी तो शुभकामनाएं पहले ही थी, अभी भी है कि और अच्छी मेहनत करनी चाहिए।
इनेलो 2019 में एक सीट जीती, अभय सिंह चौटाला जीतकर विधानसभा पहुंचे, एकमात्र सीट थी। एक से दो तो हो गए, लेकिन वो खुद हार गए।
देखिए, चुनाव के अंदर हार और जीत चलती रहती है। लाल जी का जो सोच है उसका पैरोकार है, चौधरी ओम प्रकाश चौटाला जी की जो नीतियां हैं, जो अनुसरण है, वो करता है। निश्चित तौर पे हमारा इंडियन नेशनल लोकदल का वोट परसेंटेज बढ़ा है। सत्रह सीटों पे बहुत मजबूती से इंडियन नेशनल लोकदल ने अपनी हाजिरी दर्ज की है, बहुत मजबूती से चुनाव लड़ा बहुजन समाज पार्टी के साथ मिलके। निश्चित तौर पे पब्लिक का मैंडेट है, हमारी सीटें कम आई हैं, लेकिन मैं ये मानता हूँ कि इंडियन नेशनल लोकदल ने बहुत मजबूती से चुनाव लड़ा, वोट प्रतिशत भी बढ़ा है। आगे और संगठन को मजबूत करेंगे, लोगों में रहेंगे, लोगों के लिए संघर्ष करेंगे।
संघर्ष करेंगे। जैसे हम देख रहे हैं अभी नई सरकार का गठन होगा, कल शपथ ग्रहण है। सैनी साहब कह रहे थे मैं तो सबको इनवाइट कर रहा हूँ, आपको आया इनविटेशन?
ना, अभी नहीं आया, आएगा तो ज़रूर उनको भी बधाई देंगे, शुभकामनाएं देंगे।
क्योंकि डबवाली 25 साल हो गए सत्ता से दूर है, जो भी विधायक जीतता है वो अपोजिशन में ही बैठता है। अब क्योंकि सियासी गलियारों में ये भी चर्चा है कि बीजेपी चाहती है कि इनेलो जो है उनके साथ जुड़े, जुड़े इसलिए क्योंकि हिसार से लेके सिरसा तक का जो पूरा का पूरा इलाका आता है वहाँ कोई बीजेपी का नुमाइंदा नहीं है या कोई ऐसा बड़ा नेता नहीं है जो यहाँ के वोटर को भुना सके, इसलिए वो चाहती है कि इनेलो उसके साथ आए। कोई बातचीत हो रही है?
ना, ऐसा कुछ नहीं है। ये तो एक मैं ये मानता हूँ सोशल मीडिया, प्रिंट मीडिया के ख्याली पुलाव हैं। इंडियन नेशनल लोकदल के हमारे जो प्रधान महासचिव है चौधरी अभय सिंह चौटाला जी, वो हर चीज़ को तय करेंगे कि आगे की रणनीति क्या करना है, आगे क्या काम करना है। हम इंडियन नेशनल लोकदल के सिपाही हैं, सिपाही के नाते हमारा काम है जनता की आवाज़ बुलंद करना। जहाँ जहाँ सरकार कहीं अत्याचार या कहीं मैं मानता हूँ कि जनता के बरखिलाफ होगी, निश्चित तौर पे इंडियन नेशनल लोकदल अपना रोल बखूबी से अदा करेगी।
ऑफर तो यहाँ तक आया कि आदित्य चौटाला का जो है डिप्टी सीएम तक बनाने का ऑफर चल रहा है। ऐसी क्योंकि ये सोशल मीडिया का कह लो या कहीं ना कहीं से बात निकल कर इसलिए आई है क्योंकि उपराष्ट्रपति धनखड़ से करण चौटाला मिले, मिलना था अभय सिंह चौटाला को, लेकिन वो नहीं गए तो उनकी जगह वो मिले। उसके बाद से ही ये सारी चीज़ें चल रही है।
ना, ऐसा ऐसा कुछ नहीं है। उपराष्ट्रपति जी से कोई भी मुलाकात करता है उसका समय तय होता है, और ऐसा नहीं है कि आप उपराष्ट्रपति जी से सुबह मिल लो, दो तीन महीने से उनकी मुलाकात का समय था, वो व्यस्त थे, इधर हमारे भी सब लोग चुनाव में व्यस्त थे। अब चुनाव के बाद समय मिला तो सब लोग मिलके आए, उसमें क्या बड़ी बात है। हरियाणा के कोई छत्तीस नेता मिलके आए हैं, ऐसा नहीं है। ये सिर्फ सोशल मीडिया की माध्यम से जो खबरें चल रही हैं, अफवाहें हैं, मैं ये मानता हूँ, और इसमें कोई बड़ी चीज़ नहीं है। महामहिम उपराष्ट्रपति से मिलना तो हर नागरिक का अधिकार है, कोई भी मिल सकता है जाके उनसे।
एक और सवाल ये, क्योंकि बीजेपी बहुमत में आई, लगता था ऐसा बहुमत में बीजेपी आ पाएगी, क्योंकि कांग्रेस इस पे सवाल ये उठा रही है कि EVM में इन्होंने सेटिंग ऐसी कर दी जिस वजह से कांग्रेस की जो लहर थी वो एकदम तरफ से जो बिल्कुल शिफ्ट हो गई और बीजेपी मैंडेट लेगी EVM के थ्रू।
देखिए, मैं तो एक बात कहना चाहूँगा कि इस चुनाव में जितना दिवालिया कांग्रेस का निकला है, उतना दिवाला तो किसी का भी नहीं निकला। ये ऐसे लोग थे जिन्होंने एक इतनी बड़ी वैसे हवा बना रखी थी कि कांग्रेस पैंसठ सत्तर सीटें लेके आ रही है, और ये इनमें इतना घमंड आ गया था। और मैं तो बारंबार कहता था कि कांग्रेस में अट्ठारह धड़े हैं और ये आपस में लड़ रहे हैं। जनता की लड़ाई तो बहुत दूर की बात है, पहले इनके अंदर की लड़ाई खत्म नहीं हो रही। और अब तो ये जग जाहिर हो गया, आज जो आरोप एक दूसरे पे लगा रहे हैं, जो भूपेंद्र हुड्डा इन पार्टी पे अन्य लोग आरोप लगा रहे हैं, इससे तो इनका दिवालियापन सामने आ गया। इन्होंने पचास साल हरियाणा में लोगों को पागल बनाने का काम किया, मूर्ख बनाने का, झूठ और फरेब की हमेशा राजनीति करी। और ये पिछली विधानसभा लोकसभा चुनाव भी इन्होंने लोगों को बरगलाया कि तुम्हारे खाते में एक एक लाख रुपए आएंगे, और यहाँ से एम पी जीत गया, और वो उसके बाद लोग ठगा सा महसूस करने लगे। तो मैं ये मानता हूँ इस दफ़ा इस विधानसभा चुनाव में इनका तो दिवालिया जनता ने निकाल दिया है, और अब तो इनके पास कहने को कुछ नहीं है। अब वो लूल जलूल आरोप लगा रहे हैं कि बैटरी मशीन की खराब हो गई। अरे बेवकूफ़ आदमी, सब लोग पढ़े लिखे हो, मशीन भी ये चार्जेबल बैटरी है, और ये जब आप जिसको इसको ऑपरेट कर रहे हो, चला रहे हो, तो वो तो उसमें बाद काउंटिंग है बैटरी का और इसका वोटिंग नंबर का क्या लेना देना है।
आप मानते हैं कि EVM में कोई गड़बड़ नहीं थी?
ना ना, अब अच्छा EVM में और गड़बड़ी आई है। पिछले चुनाव में मैं आ रहा था तब EVM सही थी, तो हमने तो नहीं कहा, ये तो पागल बनाने वाली बातें हैं।
और लोकसभा चुनाव में भी कांग्रेस पांच सीटें जीती।
हाँ, तो तब तब वो EVM में गड़बड़ी नहीं थी जब ये पाँच पाँच लाख से जीत रहे थे। तो मैं ये मानता हूँ इनका दिवालियापन है। ये बहुत हल्के लोग थे, इन्होंने जनता को ये समझ रखा था कि जनता जो है वो तुम झूठ बोलोगे जनता मान लेगी, लेकिन इस दफ़ा मैं ये मानता हूँ कि हरियाणा के लोगों ने जो कांग्रेस का दिवाला निकाला है वो तमाम इनकी लीडरशिप पे प्रश्न चिन्ह है। और ये तो लोगों को पता लग गया भी कांग्रेस इससे बीजेपी से मिली हुई थी। आज तो धीरे धीरे कांग्रेसी लोग बोलने लग गए, और मैं आपको बता देता हूँ महीने डेढ़ महीने में सब लोग बोलने लग जाएंगे कि भूपेंद्र हुड्डा तो कांग्रेस का एजेंट था।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे आदित्य चौटाला, डबवाली से इनेलो विधायक, डबवाली से Pramod Risalia, MH One News.